हेलो दोस्तों, स्वागत है एक नए वीडियो में। आज के इस वीडियो खास उनके लिए है जो ultrasound करवा तो लेते हैं पर ultrasound report देखकर घबरा जाते हैं और उनको समझ में नहीं आता ultrasound टर्म क्या लिखा हुआ, जैसे कि H C, F L, B P D, A C, placenta, presentation, ये सब क्या होते हैं और बच्चा तिरछा है, उल्टा है, सीधा है, ये सब कहाँ पे लिखा रहता है, उनको समझ में नहीं आता और वो टेंशन में आ जाते हैं। आज के इस वीडियो में हम आपको सिंपल लैंग्वेज में एक रियल ultrasound को लाइन बाय लाइन समझाएंगे ताकि आपको ultrasound report समझ में आ सके। डॉक्टर आपको जल्दबाजी में समझाते नहीं है, आपको समझ में नहीं आता कि बच्चे का वेट क्या है, बच्चा नॉर्मल है या एबनॉर्मल है। तो आज के इस वीडियो में हम आपको सिंपल लैंग्वेज में समझाएंगे। तो आइए इस वीडियो को शुरू करते हैं। और हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि हमारा वीडियो आपके पास जल्दी से पहुंच सके। तो आइए इस वीडियो को शुरू करते हैं। नाम है रिंकी कुमारी, एज है 25 ईयर। पार्ट ऑफ स्कैन मतलब हुआ कि पार्ट ऑफ स्कैन मतलब कि किस चीज़ का स्कैन किया गया है। ये FWB लिखा हुआ है, इसका मतलब होता है फीटल वेल बीइंग, मतलब बच्चे का ग्रोथ कैसा है, FHR कैसा है, placenta कैसा है, बच्चा सीधा है या उल्टा है, ये सब के बारे में इसमें दिया हुआ रहता है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे लिखा हुआ है सिंगल या मल्टीपल, मतलब बच्चा एक है, दो है या तीन है। तो यहाँ पे लिखा हुआ है सिंगल मतलब एक है, दो रहता तो लिखा रहता ट्विंस, तीन रहता तो लिखा रहता triplet. F H R, F H R का मतलब होता है फीटल हार्ट रेट, मतलब बच्चे का धड़कन कैसा है, मतलब कितना स्पीड में धड़क रहा है। तो इसमें लिखा हुआ 149 बीट पर मिनट, मतलब एक मिनट में 149 बीट धड़क रहा है। नॉर्मल होता है 120 से 160 के बीच नॉर्मल होता है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे लिखा हुआ है प्रेजेंटेशन। प्रेजेंटेशन का मतलब हुआ है कि बच्चा कैसा है, सीधा है, उल्टा है, तिरछा है। तो इसमें लिखा हुआ है ट्रांसवर्स। ट्रांसवर्स का मतलब होता है कि बच्चा तिरछा है, मतलब बच्चा, देखिए ये माँ का ये पेट हुआ जहाँ पे बच्चा रहता है, तो बच्चे का सर नीचे की ओर हुआ तो बच्चा सीधा हुआ, मतलब सेफेलिक हुआ, इसमें सेफेलिक लिखा रहता है। बच्चा का सर ऊपर की ओर हुआ मतलब बच्चा ब्रीच हुआ, मतलब उल्टा हुआ। और यदि बच्चा का सर राइट हुआ या लेफ्ट हुआ, मतलब इधर राइट है इधर लेफ्ट है, तो इस समय इसको लिखा रहता है ट्रांसवर्स, मतलब बच्चा तिरछा है। इसमें लिखा रहता है, देखिए इसमें लिखा हुआ है head on right side at the time of scan, मतलब जब बच्चा स्कैन हो रहा है, मतलब ultrasound हो रहा है, उस समय बच्चा राइट साइड में है, मतलब बच्चा का हेड इधर है, पैर इधर है, तो ये बच्चा ट्रांसवर्स हो जाएगा, हो गया। इस केस में आपको दर्द ज़्यादा हो सकता है, ऐसा होने पे दर्द ज़्यादा होता है। यहाँ पे देखिए लाई, लाई भी ट्रांसफर है, मतलब प्रेजेंटेशन ट्रांसवर्स है तो लाई भी ट्रांसवर्स नहीं होगा। लाई का मतलब एक्सिस, किस एक्सिस पे है, इधर इधर है तो ट्रांसफर है, ऊपर नीचे रहता तो लॉन्गिट्यूडनल होता।
मूवमेंट, मूवमेंट का मतलब होता है कि बच्चा कैसा है, मतलब बच्चा चल रहा है नहीं चल रहा है, या मूवमेंट स्लो है। इसके पिछले वीडियो में हम आपको समझाए हैं कि बच्चा स्लो होने पे मूवमेंट में क्या लिखा रहता है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे लिखा हुआ एक्टिव मूवमेंट सीन, मतलब बच्चा ठीक है, मतलब बच्चा का मूवमेंट एक्टिव है जितना होना चाहिए। यहाँ पे लिखा हुआ है फीटल बायोमेट्रिकल नोट। देखिए BPD, BPD का मतलब क्या होता है, बाई पैरेटल डायमीटर, मतलब बच्चे का हेड है, हेड का ये डायमीटर हुआ उसको BPD बोला जाता है। इसको नापा जाता है, मेजर करके यहाँ पे लिखा हुआ रहता है और मशीन कैलकुलेट करके बताता है कि बच्चे का एज कितना हुआ है, मतलब बच्चा कितना दिन का हुआ है, थर्टी वन वीक का हुआ है। इसका मतलब हुआ है कि सेवन मंथ पूरा हो चुका है, एट मंथ में चालू है। एच सी, एच सी का मतलब होता है हेड का सरकमफ्रेंस। ये, ये एच सी, ये, ये हेड हुआ तो हेड का BPD हो, ये, ये डायमीटर BPD कहलाया और इसका सरकमफ्रेंस हो गया जो लिखा हुआ यहाँ पे मेजर करके, इसके हिसाब से भी थर्टी वन वीक आया है। AC, AC का मतलब होता है एब्डोमेन, बच्चे का पेट, मतलब ये एब्डोमेन हुआ, एब्डोमेन का ये नापा जाता है सरकमफ्रेंस। तो यहीं पे लिखा हुआ है twenty seven point two one centimetre. इसके हिसाब से बच्चे का वेट ये वीक आया है thirty one week. F L, F L का मतलब होता है कि फीमर, मतलब जांघ का हड्डी जो होता है उसको फीमर बोलता है। तो ये फीमर का लेंथ होता है, मतलब बच्चा हुआ है, बच्चे का ये फीमर का लेंथ यहाँ पे लिखा हुआ है। इसके हिसाब से बच्चे का वीक आ रहा है थर्टी वन वीक। ये चारों को मिलाकर यहाँ पे एवरेज लिखा हुआ रहता है, उसको चारों का average thirty, thirty week six day आ रहा। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे लिखा हुआ एक्सपेक्टेड डेट ऑफ डिलीवरी, मतलब इसको बहुत सारे रिपोर्ट में EDD भी लिखा हुआ रहता। इसका फुल फॉर्म होता है एक्सपेक्टेड डेट ऑफ डिलीवरी, मतलब इसका एक्सपेक्टेड मतलब कब अनुमान लगाया जा रहा है वो है चार फरवरी दो हज़ार छब्बीस। इसके हिसाब से प्लस माइनस भी हो सकता है, मतलब दो वीक आगे भी जा सकता है और दो वीक पीछे भी हो जा सकता है। फीटल वेट, देखिए यहाँ पे फीटल वेट लिखा हुआ रहता है, बहुत सारे रिपोर्ट में ई एफ डब्ल्यू लिखा हुआ रहता है, इसमें डायरेक्ट लिखा हुआ है फीटल वेट। फीटल वेट कितना हुआ सत्रह अट्ठाईस, मतलब एक के जी सात सौ अट्ठाईस ग्राम, जो थर्टी वन वीक के हिसाब से ठीक है। ये लास्ट में आपको तेज़ी से बढ़ जाता है, इस ये plus minus two fifty nine gram हुआ। Placenta, यहाँ देखिए placenta, placenta बहुत सारे लोग घबरा जाते हैं कि placenta एंटीरियर है पोस्टीरियर है। एंटीरियर का मतलब होता है कि माँ के अगले भाग में, मतलब ये देखिए ये पेट हुआ तो ये आगे हुआ placenta तो एंटीरियर, पीछे हुआ placenta तो पोस्टीरियर, ऊपर placenta हुआ तो फंडल और नीचे हुआ तो लो लाइनिंग। तो placenta इसमें क्या लिखा हुआ है पोस्टीरियर, मतलब ये पीछे की ओर है, मतलब पीठ की ओर placenta बिल्कुल नॉर्मल है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। Placenta आगे हो जाता है तो मूवमेंट आपको थोड़ा स्लो होता रहता है, मतलब मूवमेंट कम होता है, मतलब होता उतना ही मूवमेंट है लेकिन आपको फील कम होता है। Placenta पीछे की ओर है तो मूवमेंट आपका ज़्यादा फील होगा। तो ये ग्रेड टू हुआ।
यहाँ पे लिखा हुआ है लीकर। लीकर का मतलब हुआ कि ये बच्चा है, बच्चे का चारों तरफ ये पानी कितना है, मतलब एमनियोटिक फ्लूइड कितना है। एमनियोटिक फ्लूइड का इंडेक्स होता है AFI, मतलब एमनियोटिक फ्लूइड इंडेक्स। ये 8 से 18 तक नॉर्मल होता है, जिसमें इस रिपोर्ट में 13.2 सेंटीमीटर है, तो ये बिल्कुल नॉर्मल है। आपके रिपोर्ट में कितना है आप जल्दी से कमेंट करके बताइए। यहाँ पे इम्प्रेशन है, इम्प्रेशन में लिखा हुआ है single live fetus of about thirty week six day, मतलब बच्चा एक है जो थर्टी वीक सिक्स डे का हुआ है। ड्यूरेशन विथ एडुकेट लाइकर, मतलब इसमें पानी का मात्रा सही है। एंड ट्रांसवर्स प्रेजेंटेशन, मतलब कि बच्चे का प्रेजेंटेशन ट्रांसवर्स है। ट्रांसवर्स मतलब यहाँ पे आप बता दिए हैं कि बच्चा तिरछा है, ट्रांसवर्स का मतलब होता है। placenta जो फंडो पोस्टेरियर है, देखिए पोस्टेरियर और फंडो पोस्टेरियर में क्या अंतर है बता देते हैं। देखिए ये placenta हुआ, ये पेट हुआ, placenta ये हुआ पूरा, इधर placenta इधर placenta, ये एंटीरियर placenta हो गया, ये पोस्टीरियर placenta हुआ, और ये हल्का सा इधर की ओर चला गया ना तो ये ये हो गया फंडो पोस्टीरियर, इधर की ओर आ गया तो फंडो एंटीरियर हो गया। तो हल्का सा ही ऊपर की ओर मुड़ जाता है ना, इसीलिए फंडो लिखा हुआ रहता है। यदि पूरा इधर की ओर रहेगा तो सिर्फ एंटीरियर, सिर्फ पोस्टीरियर रहेगा, हल्का सा ऊपर की ओर मुड़ गया तो फंडो हो गया। तो ज़्यादातर फंडो पोस्टीरियर ही लिखा रहता है रिपोर्ट में। यहाँ पे लिखा हुआ fundo posterior with grade two maturity.
तो दोस्तों इस वीडियो में हम आपको अच्छे तरीके से समझा दिए लाइन बाय लाइन एक ultrasound report में क्या क्या लिखा रहता है, प्रेजेंटेशन क्या होता है, placenta क्या होता है, AC क्या होता है, FL क्या होता है। तो आप हमें कमेंट करके बताइए कि आपका प्रेजेंटेशन क्या है, बच्चा सेफेलिक है या ब्रीच है या ट्रांसवर्स है, तो जल्दी से बताइए। और आपको कोई प्रॉब्लम हो तो प्लीज़ हमें कमेंट करके आप पूछ सकते हैं। और, और वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए ताकि हम आपके लिए ऐसा वीडियो लाते रहें। और वीडियो से कुछ भी सीखे हैं तो प्लीज़ जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए।